कभी अशोक साहिल का एक शेर था कि गंबो की आँच में भी मुस्करा कर चलना पड़ता है यह दुनिया है यहां चेहरा सजा कर चलना पड़ता है और सियासत साजिशों का एक ऐसा जाल है जिसमें कही चालों को खुद से भी छुपा कर चलना पड़ता है अक्सर लोग शायरों से कवियों से बहुत डरते हैं और अगर वो पॉलिटिक्स में आ जा तो काफी डेडली कॉम्बिनेशन है वालिट साहब चाहते थे कि मैं डॉक्टर बनू और इंटर्मीडियेट के दौरान मुझे समझ मैं कि ये मेरी दुनिया नहीं है मेरी दुनिया कहीं और है क्योंकि मैड़क नहीं काट पाएंगे इसलिए हाँ उसी उनिवस्टी में फिराग बोरकपुरी हरिवन चराय बच्चन महादेवी बर्मा बड़े बड़े लोग बड़े नाम सुरिकांत्रिपाथी निराला जिसके सीनेट हॉल में कभी आकर के फैज एहमत फैज ने नजमे पढ़ी हो जो भी मिलता है उसी को देखने लगता हूँ मैं क्या करूं मजबूरियां हैं गाओं से आया हूँ मैं और मैं तेरे साहिल पे आया था कि देखू तेरा जर्फ ऐ समंदर किसने तुछ से कह दिया प्यासा हूँ मैं सियासत बदलने आया हूँ सियासत की वज़ा से खुद को बदलने का जिस दिन मुझे डर लगेगा उस दिन छोड़ दूगा सियासत एक परंपरा रही है लाल के लिए का जो मुशारा होता था उसमें देश के प्रधानम से लेके सड़क तक एक सवाल पूछ पा रहा है वसंदुरा राजय जी पूछ रही हूं तो बताइए गजंदर सिंग शेखावत जी खुदी फंसे हुए है अब आये मंद्र प्रदेश तीन भाजपा है एक शिवराज भाजपा एक महराज भाजपा नाराज भाजपा तो य यह जो है ना आप लिखते बढ़े गां ओए जो भी बोलो आप लिखते बहुत बढ़े गां हूं मतलब आप यह कह दो कि यह हार तो मोदी जी की हार है तो मतलब कई एंकर तो ऐसे मतलब रियक्ट करते हैं किसे लगता है कि आपने उनके पारिवारिक इसी बुज़र्ग सद जद्धा जी ने कहा था और वाटसप पर ये मैसेज बहुत सर्कुलेट किया गया था कि मोदी जी के एक फोन कॉल ने युक्रेन का युद्ध रुकवा दिया उक्रेन और रसिया का आपको तक भी पहुंचा ही उक्ता पक्का पहुंचा होगा जब आप जाते हैं कि हर इंसान को एक टाइम दिया जाता है बोलने का मिलता है कैसे हो था यह बिल्कुल नहीं इस मुखालते में बिल्कुल मत रही है तो दिन्या बड़ी अपको अपना वक्त चीनना पड़ेगा सियासत हो जलेवी है जो आसानी से नहीं चूड़ती है मेरे पुराने दोस्त जब मुझे सांसत जी कहते हैं या MP साहब कहते हैं तो मुझे बहुत बुरा लगता है क्या यारे मना फालतू की बात है इम्रान की आ रहा है प्रताबगड़ की गलियों से राजसबा के गलियारे तक का सफर कैसा रहा उसमें बीच में बहुत सारे नजमें आई बहुत सारे वाक्य हुए होंगे इन सब का कॉन्वसेशन चलेगा आज हमारे साथ बहुत सबावी पॉडकास में इम्रान प्रताबगड़ी साहब है राजसबा के सांसद हैं प्रताबगड़ के रहने वाले हैं और कैसा हुआ जिन्दगी का सिलसला कैसे शुरू हुआ प्रताबगड़ के कुछ किस्ते बता जीए वहां से शुरुवात करते ह तरसलिब बहुत सारे लोग बहुत सारी प्लानिंग करते हैं, प्लानिंग करके एक एक कदम आगे बढ़ाते हैं, मेरी जिन्दगी में सब कुछ बेतर्तीब सा था, वालिद साहब चाहते थे कि मैं डॉक्टर बनूँ और इंटर्मीडियेट के दौरान मुझे समझ मैं कि ये म अपनी दुनिया है, और वो दौर वो था कि जब शायरी और कविता करने वाले इंसान को समाज में माना जाता था कि मतलब ये तो गया हांथ से, लड़का हांथ से निकल गया, तो वहां पैसे नहीं थे, तो हर माबाप सोचता है कि उसका बेटा जो हो, जिन्दगी में काम्य तो उन्हें ये लगता था कि ये काम्याबी वाली दुनिया तो ये नहीं है, फिर मैंने थोड़ा सा घर में जिसको कहते है ना कि थोड़ी बगावत की और इलहाबाद यूश्टी आ गया पढ़ने के लिए, वो जिन्दगी एक बहुत टैनिंग पॉइंट था, वाले साब नहीं भेजना चाहते थे, तो कि मैं परिवार में बड़ा था तो पिता जो है गाउं में आज भी बड़े बेटे को सोचते हैं कि हमारे आसपास रहे तो ज्यादा अच्छा है, इलहाबाद वहां से 70-70 km दूर है, पहली बार शेहर बाहर निकल के आया, तो वह बहुत पॉइंट और फिर वहां आकर के बड़ा प्लेटफॉर्म जाहर सी उसने अपको बदला ऐसा इंसान? यकीन है, इसमें कोई जोरा नहीं जो मैं चाहता था वह करने के लिए बड़ा कैन्वस मिला, वहां लिट्रिरी माहौल था, अलग अलग तरह के कम्टीशन होते थे, पता खुबसूरत था, उनमें लिटरेचर था और चुकि उसी उन्वस्टी में फिराग गोरगपुरी, हरिवन शरायबच्चन, महादेवी बर्मा, बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े लोग, सुरिकां तरिपाथी निराला, जिसके सीनेट हॉल मे कभी आकर के फैज अहमत फैज ने नजमे पढ़ी हो तो वो सब बहता था वो जो बर्गत का एक पेड़ है जो सिंबल है उस यूवरस्टी का उसकी च्छाओं में बैठते थे तो वहां बैठके जब हम अपने दोस्तों के साथ शायरी पे बात करते थे तो ऐसा लगता था कि अ उस दौरान में हिंदी में कविताय लिखने लगा और हिंदी कविसमेलन के मंचों पे सक्री हो गया देश के जितने बड़े नाम है सब के साथ कविसमेलनों में जाना सुरेंट शर्मा जी हरियों पवार कुमार विश्वास और ये सब सारे लोग कविसमेलनों में बड़े न मैं 2008 मैं मैं पुर्ण रचा ऑट कि आदे पर ऐसा मौका पर दो जाना तो रहा कुप जाना रहा मैंने जर्नलीजम का डिप्लोमा किया वहां से वापस से और उसके बाद जो है लगाव तो काम है तो उससे मैं बहुत शुरुवाती दिनों से जुड़ा हुआ हूँ तो अब तक दोसों से ज्यादा बिकलांग बच्चे बच्चियों की शादी हम तमाम दोस्त करवा चुके हैं तो उसको लीड करते हैं तो उस कारेक्रम में इस साल में गया तो वो सारी गलियां वो अब सरकार को यह भी चुबा लेकिन इलहाबाद में पला बढ़ा इलहाबाद की गलियों में जिसने सांस ली है उसके लिए वो प्रियाग राज इलहाबाद रहेगा है इसमें कोई दोरा निक साही बाद है आपने इस कॉन्सेशन के स्टार्ट में बात बुली कि हमेशा लो कोई बहुत फीजिबल ऑप्शन नहीं था करियर के लिए क्या वो चीज़ बदली है अब हम 2023 में हमी वो 2012-2013 आते आते बदला जब सोशल मीडिया हमारे हाथ में आया मल्टी मीडिया मूबाइल हमारे हाथ में आये तो वो चीज़ें बदली शुरू में पैसे नहीं थे 2000 होता गया तो अच्छा हुआ मैं जब आया तो मुशायरों में बहुत कम पैसे थे कभी सम्मेलनों में तो फिर भी पैसे था ठोड़ा सरकारी स्पांसर्शिप मिल जाती है महत सहो या फिर नुमाईश के प्रगाम जोग एक परंपरा है देश में हिंदी पट्टी में खास तो वहां पैसे थे लेकिन मुशायरों में बहुत कम पैसे थे लेकिन दुर्दशा होई या मानो नहीं उसकी बनिस्बद बहुत कम पैसे थे ज अप अंधर लगा सकते हैं अंतर कितना था जबकि आप देखें तो इंटरटेन्मेंट कई अलग अलग विधाओं में एक तस पोईट हैं कर एक को बिसम मेलन में तो वह 10 तरह का टेस्ट जो है वो सभी रहे हैं तो इंटरटेन्मेंट बहुत ज़ादा था इसमें लेकिन फि ग्लेमर लेकिया आए मशायरों में तो उसका बेनिफिट सब को मिला और सब थोड़ी थोड़ी दुआएं बट एक मेरी हर सरकार से मतलब वो कॉंग्रेस हो ये बीजेपी हो ये कल्चर को ना बहुत साथ बढ़ावा नहीं मिलता है हम ये बाकी चीजों में इतने फस जाते हैं और जो समाज जो सरकार अपने कवियों शायरों साहित्यकारों खलमकारों और अलग अलग विदाओं से जुड़ेवे आर्टिस्ट लोगों को प्रश्रे नहीं दे सकती उनके जीने खाने का सामान नहीं मुहिया करा सकती मुझे लगता है कि उस सरकार को सोचना चाहिए ये अच्छा नहीं है तो होना चाहिए बिलकुल होना चाहिए और मुझे आद है कि अखिले श्यादों ने 2016 में मुझे उनकी सरकार ने मुझे यश्भारती एवाड दिया मैं यंग्यस था 29 साल की उम्रों में मुझे यश्भारती एवाड मिला इस्टेट का लिट्रेशर का सब के बाद आई भी सरकार ने भाजपा की सरकार ने उबन कर दिया तो मुझे कभी कि भी लगता है कि हमारे पास बहुत सारे ऐसे कामों के लिए सरकारों के पास पैसा है जो समाज पे कोई गहरा असर ने डालते लेकिन उसी समाज का एक साहित प्रकार या कलमकार या किसी भी व अग्सर लोग शायरों से कवियों से बहुत डरते हैं और अगर वो पॉलिटिक्स में आ जाया तो काफी डेडली कॉंबिनेशन है तो यह पॉलिटिक्स का जो रास्ता चूज किया है यह अचानक से कहां से आ गया और मतलब शुरुवात कैसे हुई मुझे याद है बहुत पहले की बात है आम आदभी पार्टी जोइन करने वाले थे यह भी बात चलते थी यह सब बाते हैं बातों का क्या मैं राजिलीती बात बड़ी हम कवी लोग अकसर बहुत सारे कवी सीज को अधित करते थे कवी और शायर समाज का आइना है और कोई नेता अगर राद भर कवी समेलन मुशारा सुनते हुए बैठा रह गया तो उसके मजे भी खूब लेते थे उसके कटाक्ष भी करते थे टिपड़ियां भी करते थे और पहले के नेता सुनते भी तो जवालाल नहरू जी पंडी जवालाल नहरू जी फखुरुदीन अली एहमद स्रहब एक परंपरा रही है लाल के लिए का जो मुशारा होता था उसमें देश के प्रधानमंति देश के रास्ट्रपती बैठ के सुना करते थे आज त जाओंगा क्योंकि उन्हीं ने दिलवाए मेरा इरादा नहीं था फिर बीच में याद होगा आपको जब आम आद्मी पार्टी की तरफ से राज्यसभा में बहजे जाने की बात आई तो खूब खबरें चली मुझे भी मीडिया के जरी पता चला कि आम आद्मी पार्टी मु समझ आया कि वह अच्छे इंसान है और उन्होंने बातों बातों में कहा कि अम्रान अच्छे लोगों की जरूरत है आईए पॉलिटिक्स में आईए और बस अच्छी लगी बात चला आया पॉलिटिक्स में आज आज आपके ताम ने वैठा आप AICC के माइनॉर्टी विवि प्लस अब आप एक राजनेता है उसके परस्पेक्टिव से दोनों नेजरी है दोहर्जाद 21 से कॉंग्रेस पार्टी का माइनॉर्टी डेपार्टमेंट हेट कर रहा हूं अधी भी हेट कर रहा हूं मैं देश भर में गया और माइनॉर्टी का मतलब देश में एक और मुसल्मान है लेकिन बीजेपी ने एक नेरेटिव बनाया कि नहीं नहीं यह सिर्फ मुसल्मान सी माइनॉर्टी का माइनॉर्टी अपीज्मेंट अगर कोई सरकार आपके शब्दों में कर रही है, तो फिर तो वो जैनियों को भी बहुत कुछ दे रही है, फिर बॉद्धों को भी बहुत कुछ दे रही है, वो सरदारों को भी बहुत कुछ दे रही है, लेकिन बीजेपी जो है, दरसल बीजेपी जो पूरी राजनीती है, उसका जो उसमें जो भावनात्मक राजनीती है, उसके निशाने पर मुसल्मान नहीं हो, तो उन्हें लगता है कि उनका जो ओट बैंक है, वो सधुता नहीं है, चुकि उनके पास गिनाने के लिए काम नहीं है, इसमें कोई दोरानी, मैं विपक्ष में हूँ, मैं कॉंग्रेस का हूँ, इसलिए बात नहीं कह रहा हूँ, अगर आप किसी भाजपा के भी पढ़े लिखे नेता से बात करेंगे, और उससे कहेंगे कि भाई, चार पांच प्रमों काम गिना दो, जिससे इस देश की आम जनता के जन जीवन पर असर पड़ा हो, तो बड़ा मुश्किल होग करके पादरियों के साथ मीटिंग करते हैं, और उदर बिलकूल बगल में करनाटक में, चुनावी टाइम में उनका विधायक कहता है कि क्रिशन्स के हाँ तोड़ देंगे, इधर बढ़ेंगे तो, तो ये जो राजनीती है भाजपा की, वो दरसल इस देश की माइनॉर्टी के लिए खतरनाक है और वो उनको हमेशा, वो ग्राउंड पे अपने वरकर्स को मनबढ़ कर देते हैं, जो उनके आनुशांगिक संगठ हैं, मैं बड़ा हिंदी का शब्द इस्तेमाल कर रहा हूँ, जो आनुशांगिक संगठ हैं, उनको मनबढ़ कर देते हैं, और जब वो मुसल्मानों को या क्रिश्यंस को या जैनियों को बौध्धों को सिखों के खलाब कैम्पेंच चलाते हैं सोशल मीडिया पर और प्रधान मंत्री जी ऐसे ट्विटर हैंडल को फॉलो करते हैं आप इस तरह के तमाम जो सोशल मीडिया एकाउंट हैं तो उसमें देखेंगे तो उसमें लिखा रहता है कि प्राउडली फॉलोड बाई प्रामिनिस्टर तो यह चीजें मनबढ करती हैं समाज के तपके को मुझे लगता है कि अगर आप सबका साथ सबका विकास का नारा लगाते हैं तो फिर इस नारे को खोखला मत रहने दीजे आप प्रधानमंत्री हैं आप सक्ता में है तो आपकी जिम्मेदारी बनती है आप एक ड्यक्तिके प्रधानमंत्री है इनके उपर कभी कुछ लिखा है कुछ ऐसा जो मतलब कभी ऐसे पब्लिच ने किया हो बट ने ने मैं बड़ा बिबाक शायर रहा हूं और बिबाकी ही मे लगता है लेकिन मुझे लगता है कि डॉक्तर का काम है अच्छी दवाई देना अगर मरीज के लिए बहतर है तो कड़वी दवाई पीने में हर्ज नहीं होना चाहिए तो मेरी शायरी अगर थोड़ी कड़वी भी रही हो तो मैंने सरकार को आइना दिखाया तो उस आइना रिखाने में बहुत सारे लोगों को बुरा भी लगता है, नाराज भी होते हैं, प्रेम भी किया जाता है कि आप तो पर्डिकुलर सत्ता विरोधी शायर हैं, लेकिन मेरा मानना है कि किसी भी कलम, कलम से जुड़े वे किसी वी व्यक्तिका, काम ही है अस्थाई रूप से सत्ता कभी पक्षोन है, वो बत्रकार हो, वो शायर हो, वो लेखक हो, वो जड़े रहा हो और हासिवयंगी में कोई बाद कर रहा हो, हाँ, उसका काम ही है सत्ता के खिलाब सत्ता को आइना दिखाना और सत्ता को भी चाहिए, कि इन्हें इसे बर्दाष्ट करिए, अगर आप नहीं या तो फिर परिवर्तन करी है परिवर्तन तो हो नहीं रहा है कि परिवर्तन कुछ दिख रहा है कि महौल खराब ही किया उन्होंने परिवर्तन में परिवर्तन का मतलब अच्छा परिवर्तन नहीं दिख रहा है चीजें महौल आप पत्रकार है आपके लिए ये बात कहना मेल के खिलाफ एक लोकल पत्रकार ने जिले में रिपोर्टिंग करता था खबर दिखा जी जेल गया और बाद में बचारे की कैंसर से मौत होगी सरकार ने कोई मदद नहीं की आपको याद होगा गुलाबो देवी जी से प्रशन पूछ लिया भी रिसेंट कुछ महीने पहले उत्रप्रदेश की कैबिनेट फिनिस्टर हैं उनसे एक पत्रकार ने जो मतलब मैं यह कहूं कि विचारा गंचा वंचा भी उसने उसी रंग का डाल रखा था जिसको सरकार पसंद करती है लेकिन उसके सवाल सरकार को पसंद नहीं थे तो उसको जेल भेज दिया गया तो यह जो आप एक मेसेजिंग करते हैं कितने पत्रकार हैं जो एक वक्त में बड़े पत्रकार माने जाते थे आज अपने घरों के यूटूब चैनल चला रहे हैं क्यूं चला रहे हैं इसलिए क्योंकि सरकारें अपने खिलाफ उतने वाली आवाजों को फसंद नहीं करती तो मेरा मानना है कि हमने, हमारी, मैं कॉंग्रेस में हूँ, 2019 से राजनीती में हूँ, लेकिन अगर मैं उससे पूर्व में भी जाओं, तो कम से कम कॉंग्रेस ने अपने विरोध में या अपनी आलोचना करने वालों को जेल नहीं भेजा, अपनी आलोचना रही है कि ये बात लागू रहे सरकारों पर अच्छा जब हम इतनी बाते कर रहे हैं कि अब सरकार अब यह नहीं करें हाउ इस कॉंग्रेस स्लूशन कैसे बन के आएगी क्योंकि पहले भी कॉंग्रेस का बहुत सालों तक राज था साशन था एंड उसके बाद लोगोंने बीजेवी को चूज किया अब आप बोल रहे हैं कई और भी बोलते होंगे कई खुश भी हैं कई नाखुश हैं जो नाखुश हैं उनको कैसे लगता कि कॉंग्रेस स्लूशन बनती जा रही है आपको जो लोकतांत्रिक प्रणाली है उसम आपके चैरे पे भी घुशी दिख रही है हिमाचल अभी कुछ दिनों पहले हिमाचल का रिजल था हमने वहां महबबत की दुकान खोली फिर हम करनाटक में हमने अच्छा सा शोरूम खोला है आगे मध्यपरदेश है वहां अच्छा शोरूम खुलेगा 36 गड़ है वहां अल तो मैं बहुत राजनेतिक भाषा में बात नहीं कर रहा हूं क्योंकि ये इंटर्व्यू उस तरह का नहीं है लेकिन ये सच है कि सोल्यूशन ऐसे ही बनता जाता है जब भारत जोड़ो यात्रा शुरू हुई थी तो देश में राहुल जी को लेकर के भाजपा ने जो वाट्स अप पे ग्यान आता है डेली एक 10-25 लाइनारिकल आता है कि राहुल तो ऐसे राहुल तो वैसे तो सोनिया जी एसी सोनिया जी वैसी कांडी तो यह है ऐख लेकिन जब लोगों ने आप चूंकी सोशल मीडिया है चल्यावान एक चाहाई को मेरी मेल की था सब भान औ इग्री मंतरी जी कहते थे कि वो तो शहजादा है तो राजकुमार साहब अपने भाषनों में यही कहके संबोधित करते थे याद होगा आप तो लेकिन लोगों ने देखा किया वही राजकुमार सडकों की धूल फाक रहा है एक जूता जूता भी नहीं बदल रहा है एक टी- पहनी ना चश्मा महंगा पहन रहे ना तो जिस देश में असी करोण लोग पांच किलो राशन पे जिंदगी गुजार रहे हैं वहां प्रधान मंतरी अपनी महंगी ब्रैंडिंग क्यों कर रहा है क्यों कि वो उद्द्योग पतियों के करीब दिखना चाहता है लेकिन हमारा महंगे नहीं है उसकी टी-शेट बहुत सामान ने है तो राहुल जी ने देश को एक नई दिशा दी और सरकार के खलाफ लोगों में घुसा था लेकिन मीडिया उस घुसे को कवर करता है ध्यान हटाता है आप सवाल पूछोगे कि गैस सिलिंडर जो है वो 400 रुपे का मिलता अब आप गैस सिलिंडर पर बात मत करो आप बात करो नमाज पर भाई आप यह ध्यान भटकाने की इंतहा है आपको याद होगा रविशंकर प्रसाद जी विजय गोयल जी स्मृति इरानी जी भाजपा के तमाम बड़े बड़े ने का प्याज की माला लटका के आलू की माला लटका के दिखे होंगे विजुल तो मोजूद है आपके पास आपके आर्काइब में रखे होंगे अब आज बताईए कि आज अगर आपको माला लटकाने के लिए प्याज खरीदनी हो तो आपकी जेब ढीली हो जाए खाने के लिए तो बड़ा मुश्किल काम है तो हम उसके लिए हम उसको लाने के लिए संजर्ष कर रहे हैं जहां उद्योक पटी भी रहें तो कॉंग्रेस हमेशा इस बात करती है कि हम जो है एसी करोन लोगों को पांच किलो राशन दे रहे ऐक साल पहले भी अपने पारलेमेंन में एक पारलेमेंट को राशन दिया है यह अगड़ा कम करिये वो खुद कप से खरीदना चालो करें उनको इस लाइक बनाईए ना कि वो खुद खरीद सकें आपने किसी को तो इतना बड़ा अमीर बना दिया कि वो दुनिया के टॉप 10 में पहुच जाए और आपने किसी को इतना गरीब बना दिया कि वो 80 करोन होने वाले हैं कई जगर रिन्यूवल होने वाला है इसकी वी बात करते हैं राजस्तान एक काफी सेंसिटिव स्टेट माना जा रहा है काफी उथल पुथल चल रहा है काफी टाइम से एमपी हमने एक अपसेट देख लिया अल्रेडी बिकिस कांगरेसी सरकार फॉर्म होई और फिर वापस बीजेपी आ गया जो भी हुआ मतलब वो सबको पता है वो भी आर्काइव में है आपको क्या लगता है क्या इस बार नया होगा क्या डिफरेंट होगा क्या चीजे स्ट राइट टु हेल्थ का जो बिल है वो इस देश में पहला स्टेट है राजस्थान जहां वो लागू हुआ इस्तिती है कि आज लोग जह जह कार कर रहे हैं सरकार की कि आपको इलाज कराना है प्रीची रंजीवी योजना इतनी शांदार योजना गय सिलिंडर पांच सो रु किसी चीज पर विरोध भी कर रहा है या अंदोलन्ट भी कर रहा है तो यह स्वस्त तरीके से देखा जाए इसमें भाजपा के लिए खुश होने के लिए क्या है भाजपा का कौन सा चेहरा है जो सरकार से सवाल पूछ पा रहा है चलिए अगर किसी बात पर हमारा ही नेता हम सवाल पूछ पा रहा है वसंदुरा राजय जी पूछ रही हो तो बताईए गजंदर सिंग शेखावत जी खुदी फंसे हुए है सरकार जिस दिन थोड़ी सी और सुबूतों के साथ हाई तो जेल चले जाएंगे ने मैं तो बोलों भाजपा को out of the scene रखते है अभी सिर्फ अगर इन दोनों की बीच में conversation करें कहींना कहीं conflict तो बनता ही है हम कहरें ठीक है अगर conflict भी बनता है आपको लगता है कि दोनों के बीच मन मुटाओ है तो दोनों में से कोई एक अगर आप यह सोचते हैं लेकिन तब भी Congress तो Congress तो है ना उसकी जड़ में तो Congress यह ना सरकार तो Congress की है अब इधायक पर जिसे आगे देखेंगे दोजार इसके 23 के चुनाओं में विधायक जिसे चाहेंगे वह आगे मठेका तो इसमें बहुत विपक्ष के लिए यानि कि वहां के विपक्ष के लिए मुत खूश होने के अब आये मध्यप्रदेश में पिछले आप दो महीने का आप हालिया जिनों में वह देखिए मध्यप्रदेश में भगदर मची हुई यह बड़े नेता के पुत्र जो है वह आकर के दीपक जोशी पाटी में आगे ग्वालियर रीजन से कई बड़े नेता दिग्विजे सिं यह जो है ना आप लिखते बड़े जो भी बोलो आप लिखते बहुत बड़े हो भाजपा अपने उसमें देखे जहां करके अपने घर के अंदर उसके घर में मतलब कयामत मची हुई है हमारे हां कोई मसला नहीं हमारे हां दिग्विजे जी और कमलाज जी दो बड़े नेता है और दिग्विजे जी हर मंच पर कहते हैं कि कमलाज जी मुख्यमंतरी होंगे तो वहां कोई मसला ही नहीं है तो हम और एक बड़ी बाद तीन राज़े जहां भाजपा ने लोक तंद्र को लूट के सरकार बनाई मध्यपरदेश करनाटक और महरास्ट्रा यह तीन प्रमु जन्ता में बहुत गुस्ता है जिस तरह से शियुसेना को तोड़ा इन्होंने महाविकास अघाडी की शांदार सरकार जिसमें कोरोना के दौरान बहुत शांदार काम किया था उस सरकार को गिरा दिया गया कोविट के दौरान जिस तरह सरकार को तोड़ने जोड़ने की कोश कुछ दिनों बाद वो चड़ा जाए दिल से बुरा तो लगता है बिल्कुल बुरा लगता है भाई इस देख बुरा लगने वाली हम एक सामान ने बात करेंगे कि देश का ग्री मंत्री चुनावी भाशन में खड़ा हो के कहता है कि करनाटक में भाजपा की सरकार नहीं आई तो दंगे हो और उधर मनीपुर में भाजपा की ही सरकार है लेकिन दंगे हो रहे हैं साथ से ज्यादा आधिकारी कांकड़े हैं कि लोग मारे गए हजारों लोग बिस्थापित हुए तो जनता पहले जो है ना इतने माध्यम नहीं थे आपकी बात पहुंचने का पहले यह कि अखबारों में छपा तो छपा नहीं छपा रास्टी मीडिया में आया नहीं आया अब तो यह ना कि सोशल मीडिया आपकी एक मतला आपके दौरा नॉमिनेट की गई एक पूर्व सांसत मेरी कौम जी उन्होंने वीडियो बना करके कहा कि मेरे मनीपुर को जलने से मचाई लेकिन तकलीफ होती है ना कि आज तक पूर्वान मंतरी और गिली मंतरी जी का एक बयान मनीपुर आपका अपना राज्य है न सहीवत तो उसके लिए आपको बोलना चाहिए ना लेकिन अब यह है मैं फिर आके ही कहूँगा कि लोगतंत्र के चौते हस्तंत्र की जिम्मेदा अन्ना जी बैठे जंतर मंतर पर रामनीला मेदान पर करकारे उथल पुथल हो गई आज यह है कि 20,000 करोन रुपे एक शैल कंपनी के जरिये आए हैं देश का बिपक्ष का सबसे बड़ा नेता जो है वो सवाल पूछ रहा है पाल्लेमेंट में खड़ा हो और सजा क्या मिल र मुझे लगता था कि मैं मंच से उत्रूंगा इस मंच पर खड़ा होंगा तो यहां कोई बोलने से रोकेगा ने लेकिन यहां तो है कि आप बोलना शुरू करेंगे मतलब सत्ता पक्ष अल्ला मचाना शुरू कर देगा आपको बोलने नहीं देगा किसी सूरत आप तेज तरा हैं और दबे नहीं और बोल ले गए तो सभापती महोदे स्पीकर महोदे आपका भाशन इक्सपंच कर देंगे उसमें से तमाम शब्द हटा देंगे यह आप लब लोगों के क्यों सिलना चाहते हैं क्यों डरते हैं आप आपने जो अपनी विश्व विजयी छवी बनाई है वो लोगों के बोलने से कैसे तूट जाएगी इतना क्यों डरते हैं आप इतने डर पोक क्यों हैं आप ऐसा होता है कि राज्यसभा है में बोलने नी मिलता गई बार होता है मैं चश्मदीर मैं गवाह बैठा वह हूँ राहुल जी इस देश के विपक्ष के सबसे बड़े न अगर आप इतना डिक्टेट करेंगे इतना सेंसर्शिप कर देंगे पार्लियमिन की कारवाई पर तो यह तो बहुत मतलब अनूठा है बाई तो नहीं होना चाहिए अचा अगर फ्रेंड एक चीज़ पूछना चाहता हो मालो मुझे तो कुछ भी नहीं पता क्या होता है राज्यसभा के अंदर जब आप जाते हैं कि हर इंसान को एक टाइम दिया जाता है बूलने का मिलता है कैसे हो होता है यह बिलकुल नहीं इस मुखालते में बिलकुल र जाते हैं समझने के लिए चाहिए हम लोग तो ऐसी दुनिया से आये थे कि जहां थोड़े भूत समझे समझाए लोग थे तो बूलने का जुनून भी था जुनून भी होना चाहिए तो फिर आप कोशिश शुरू करते हैं कई सारी प्रक्रियाएं उसमें आपका अपना एक स बिल आता है कोई और उस बिल पर पार्टी समय लॉट करती है पार्टी को इसे एक घंटे मिला तो पार्टी में इधारित करेगी को से एक घंटे में कौन-कौन लोग बोलेगा उसके बहुत सीनियर नेता है उनका बड़ा जाहिर सी बात है पहला हक उनका है तो जुनियर का बहुत बाद में नंबर आता है तो आप बस बैठ के कारवाई देखिए लेकिन जुनियर अगर कभी हो शायर हो और मतलब बातों से तंज अच्छे से गस्पाए तो फिर तो क्या ही बुराई है ने तब आप कसेंगे मैं जो बोलने का मौका मेलेगा तो बोलने का मौका पान पारलेमेंन अच्छे से गई लहाई तो उसमें आपको चुकि वो फ्राइड़ को आता है तो ज्यादातर सांसद फ्राइड़ को अपने अपने घर ने घर जाते हैं तो बहुत कम सांसद बचते हैं तो आपकी अगर पसंद का विशे है तो आप तयारी करके जाईए बोलने वाला कोई है नहीं तो तुरंत आप नाम देते हैं तो आपको 10-5 मिनिट बोलने के लिए मिल जाता है लेकिन मुझे जब मैं पार्लेमेंट में आया तो उसी दौरान मेरे इलाबाद उनस्टी के बच्चे जो है वो राज्यसभा के लिए ये थोड़ा नया सा है के पचास साल से कम के लोग अमूमन राज्यसभा में नहीं जाते हैं लेकिन मैं खुशनसीब हूँ और मैं शुक्र गुजार हूँ अपने नेता का राहुल गांदी जी का सोनिया जी का प्रियंका जी का खरगे साफ का के मैं 34 साल क अपने खरगे साल आप कि हम और आप मुआने खुन आता है तो वह नए तरीके से अपनी बात करता है हमने जीरो आऔर भी लगाये हमने उपड़ास्टपती एम अखना रातिम पर उन से मूंसरायों का मुद्द से ये आपने याद कि होगा कोविट के दौरान कोविट के बाद आफ्टर कोविट बहुत सारी हार्ड अटेक से मोते हो रही तो मैं एक दिन गया मैंने का नहीं सर बुझे ये विशे उठाना ही उठाना है क्योंकि लोग ऐसे डांस करते करते मर जा रहे हैं लोग ट्रेवलिंग पहला जो था वह तो ऐसे ही गुजर गया क्योंकि वह पुराने उपरास्ट्रपती थे उनका विदाई समा रोग का session था है तो वह ऐसे ही चला गया शपत लेने में ही एक बार बोलने को मिला था शपत लेने के दोरान अपनी आवाद अने तब सुनी थी और जब दूसरा session आ तो मैं पार्लेमेंट था उस दोरान और मुझे खूब मौके मतलब मैंने निकाले मौके जीरो और लगाया एक प्राइबेट मेंबर रिजोलूशन में भी मौका मिल गया और यह तीसरा सेशन था इसमें किसी को मौका नहीं मिला क्योंकि हम अडानी के मुद्धे पर चर्चा कर करता है लेकिन पहली बार ऐसा हुआ कि सदन शुरू होता था सथा पक्ष यानि कि तमाम मंत्री और तमाम जो है सांसद सरकार के वो खड़े हो जाते थे और वो बहाने से रहुल गांधी माफी मांगो ये करो वो करो तो बंद करा देते थे सदन सदन तीम मिनट चार मिनट मे पारे कानों में बस एक सदा आती थी कि सदन कल तक के लिए सगित किया जाता है फिर हम बहार निकलते से तख्ती लेकर के मोदी अडानी भाई-भाई देश में इसका खाई मलाई ये नारे लगाते थे तो कुछ मिला करके बड़ा जो है ना रोचक रहा है तीन सेशन बड़ा तो अच्छा है यह अच्छा है तो जुड क्यों नहीं रहा है यह कईयों का सवाल है जुडा हुआ है आप देखिए मतलब अगर अगर आप UPA1 या UPA2 देखिए जिस हिसाब से कॉंग्रेस के साथ बाकी पार्टियां भी जुड़ी हुई थी वो अब आपको कही ने कहीं लै जहां चुनाव नहीं है तो जुड़े हुए है आपको दिखते नहीं है ना मैं तो राजेसभा में हूँ मैंने लोगसभा राजेसभा की मीटिंग के दौरान लीडर आफ अपोजीशन के मतलब चैमबर में रोज जुडते थे हर दल उन्नीस उन्नीस दल अडानी के यह को यह है यह तो भाजपा को भाजपा के साथ जेढीू था कि नहीं था उंका सईयों की दल न पॉक्त छोड़ा गाया नंको चूड़ा उनको चौड़ा रही यह लोगत मीटिया की बुपक्ष जुड नहीं उदर नितीज जी पता चला है उडिसा पहुंच रहे हैं महारास्ट्रा पहुंच रहे हैं दिल्ली आ रहे हैं जार्खन जा रहे हैं हमारे अध्यक्ष अभी करनाटक का हमने चुनाव जीता तो खरगे साब को देश बर के विपक्षके नेताओं ने फोन करके बधाईयां दी मैं उस दिन मौझूद था जब खरगे जी दिल्ली आये तो हमारे सामने ये बात करें इनका फोनाए इनका फोनाए इनका फोनाए तो अब और सरकार को सूचना दें क्या कि हम जुड़े हुए हैं भाई हम चिट्टी दोड़ी लिखेंगे सरकार को तो मीडिया का काम है वो वो पता लगाएं उसके सूत्र पता लगाएं कि आज खरगे साथ से किसने बात की है आज राहुल जी से फोन पर किसने बात की है आज सोनिया जी से कौन मिलके गया है ममता बनर जी जी का स्टेट्मेंट जो है उसके माइने क्या है अखिलेश यादो जी के स्टेट्मेंट के मायने क्या है यह खबरें देना तो मीडिया का काम है मीडिया तो सिर्फ एक खबर देती है कि विश्व विजय अभियान पर निकले घरेंद्रमोधी जी इसके लाओं कोई खबर ही नहीं देती है आप जब मतलब भाजपा जीते तो विश्व विजय जी मोधीजी का फोटो को लेके मैंसे जाएगा कि राहुल जी के अगवाई में यह राहुल जी के नित्रुत में कॉंग्रेस इन जगहों पे जीत रही है तब स्टेट के नेता का फोटो लगाएंगे नहीं मीडिया वाले लेकिन भाजपा कहीं भी जीते मतलब इस्तिती है कि भाजपा ग्राम अगर मैं उस दिन तो डिवेट जिसने रिजल्ट आ रहा था मैं डिवेट में था कहीं मतलब आप यह कह दो कि नहीं हार तो मोधी जी कि हार है तो मैं तो कहीं एंकर तो ऐसे मतलब रियक्ट करते है किसे लगता है कि आपने उनके पारिवारिक किसी बुजर्ग सादस्य के ब अगे बीचे यह जो आपने अभी लाइन वो लिए वो लगती है साहित्य संगीत कला विहीना साक्षात पशू पुछ विशान हीना हमने बच्पन में संस्क्रित का यह सूत्रवात्य पड़ तो अगर आपको साहित्य कला संगीत इस सबसे आप विहीन है यानि कि इन सबसे आ चिहा के बाकला राचनीती मेंकि राधुल शे आप जब मिलेंगे रागूल आपको राजनियता से ज़्यादा यह है इसास दिलाएंगे कि वह एक अयह उस्पौ पर वर आप से बात करेंगे फिल सो विश्र की राजनीते पर बात करेंगे वो आपसे यह नहीं पूछेंगे कि इमरान तुम प्रताफगर से आते हो तो प्रताफगर में कौन सी गणित लगाई जाए कि भाजपा के कौन से नेता को जेल भेजा जाए या फिर कौन सा तिकडम ऐसा किया जाए कि बद हमारी पार्टी जीत ही जाए राहुल गांधी जी आ कि इलेक्शन के लिए इसको एक पक्ष ये भी तारीफ कर सकता है कि इन देखे कितने डेलिकेटेड हैं एलेक्शन के लिए लेकिन एक पक्ष तो ये भी कहेंगर निया आप सिर्चुनावी मशीन है आप करनाटक में खड़े हों के रैलियां कर रहे हैं और मनीपू धून्द दो तो भी तो पक्का पहुंचा होगा आप ऐसे ग्रूपों म में होंगे ही होंगें तो दोरास टोडिया है थैंकगर्इज मैं किसी ग्रूप में नहीं हो मैं वाटस। मैं किसी WhatsApp ग्रूप में नहीं हूँ, मैं गुड मॉनिंग आ जाते परिवार के उसी से मैं परिशान हो गया हूँ, मैं विपक्ष में हूँ, मुझ तक वो मैंसे जाया पलटके, कि मोदी जी का अगवाद के उन्होंने उक्रेन और रसिया के युद्ध रुकवा दिया, यह फेक जात रहने वाली कम्यूनिटी आपस में लड़ रही हैं, आपकी सरकार है, आप क्यों नहीं फोन करके हालात बहतर करवा दे रहे हैं, यह सवाल कौन पूछेगा, मुझे कोई BJP आला मिलेगा जरूर मनसे, जरूर यह सवाल पूछूँगा, मुझे कोई काईदे का BJP आला आ मुझे आप खाते क्या हैं, मुझे आप पर्स में क्या रखते हैं, पैसा या नहीं, यह सवाल है, मतलब यह पत्रकारिता है, मैंने तो जर्नलिजम किया है, यह तो शुद रूरूप से पीत पत्रकारिता है, श्वेत पत्रकारिता तो नहीं है, तो ही बाती है, क्या लगता ह अच्छे भहुमत से बनेगी और जो यह अच्छे दिन लाने का वादा करते थे वह बहतर दिन अच्छे दिन यूपीय लेकर के आएगी इनके बसका मेंगाई कम होगी हमारा नारा है जहां जहां हमारी सरकार हम कम कर रहे हम 500 का सिलेंडर दे रहे हैं यह साथे 1100 का दे रहे हैं सिलेंडर यह पेट्रोल मुझे कई बार एक पॉइंट हमीचा यह लगता है कि किसी भी सरकार को अपने बोज नहीं लेना चाहिए अगर वह 800 का आता और आप 500 दे रहे हैं 300 सबसेडी वह कहीं न कहीं प्रॉब्लम है हम यह महत्मूर बात है कि अगर आता हो तो कच्छे तेल की कीमत अब सरकार बहुत लगान ह। तो इसका मतलब आप अपने तेल कंपनी के मालिक हैं गैस कंपनियों के जो मालिक हैं उनको आपने प्रीहेंट दे दिया, कंट्रोल कौन करेगा, आप मुझे कीज बताईए, दो हजार चौदा से पहले आप फ्लाइट में तो आपने सफर किया ही होगा, जिन एरलाइन के टिकेट जो है न, यहां दिली से बंबई का टिकेट, आज कितना है, आज अभी आप तेखें, दस दिन बाद का टिकेट आपको दस जार के उपर का मिलेगा, दिवालिया हो जा रही है, एर इंडिया बिग गई, गो एर दिवालिया हो गया, इस पाइस जेट भी लगभग उसी कगार पर है, और जेट एर वेज खतम हो गया, तो आपने तो जो है, मतलब क्या अच्छा किया, अगर मैं इस सरकार से पूछो कि क्या अच्छा किया, तो आप भी बहुत जो कोई चीज तो होगी BJP की जो पसंद होगी, इन जनल, कोई एक नेता होगा जिनको, चली मैं नहीं बोलता हूँ कि उनके काम पसंद होगे, बिट इन अच्छा रही है, बत और इंसान अच्छे हैं, आच्छा एक शीज बताओ, वो जब सेंट्रल हाल में बैठते हैं तो बड़ी अच्छी सी बात करते हैं, यह कहते हैं कि हम भी उप गए हैं, लेकिन क्या करें, पार्टी में हैं, तो चुप रहते हैं, तो अच्छे लोग हैं इसमें कोई जोरानी है, मैं यह नहीं कहता कि सब खराब ही हैं, लेकिन अब वो पार्टी में हैं विशारे हैं, तो ठीक है, ठीक है, लास्ट कप कुछ लिखा था, टाइम मलता है, अब मतलब आप बीजी स्क्राइटी बदल जाते हैं, तो जवाब देही जो थी ना, उस जाते थे खूब रोज कुछ ना कुछ नया लिखना है, हर विशेय पर कुछ ना कुछ लिखना है, तो बड़ी आजादी थी, अब यह है कि सशन चलना है, तो सुवे से जैसे होता है, एक अच्छे चात्र की तरह, सुब दस बज़े ते आप जाना है, साड़े तस बज़े पहुचना है, शाम में अच्छे बज़े लोटना है, तो बहुत सारी लोग कंप्लें करते हैं, कई राज रेता वो भी नहीं करते हैं, आज तक मैं यह पाऊं कि मैं पूरतीन सेशन में, मैं सिर्फ एक दिन अप्शन रहा हूं और वह भी तब जब हम भारत जोड़ो यात्र करता के समापन में कश्मीर में थे और सारी फ्लाइट्स कैंसिल हो गई तो सेशन उस दिन चुडू हो रहा था, तो नहीं आ सका तो मैं आज तक सिर्फ एक हाजरी मेरी जो है वो अपसेंट हुई है, दूसरी बात मैं जाता हूं हाउस तो पूरा बैखता हूं, सब को सुनता हो और करके जाते हो, और प्रिपेर करके जाते होूँ, करे मैं बात करना था तो मैं को शिशकरता हूँ कि उनके फैक्स लेकर जाऊं, बाकी भाण लफाजी टो कर नहीं सकते हैं, आपको बहुत बाकी छई बातो बात कर लिft दी करते जिनका जवाब तो है वो पार्लियमेंट के अंदर देना पड़ता है मंत्री को उसमें भी हिला हवाली है पहले जवाब दे ही होती थी आज भी गाओं में बैठा हुआ एक रेक्टिय उसको लगता है कि हमारा मुद्ध पार्लियमेंट में उठ गया ना बहुत बड़ी बात है एक होता है कि कान पे जूना रेंगना तो ये मिनिस्ट्री और मंत्रालें से जुड़े नेता उनको लगता है ये ठीक है आप चीकते चला के रहो जंतर मंतर पर बेटियां बैठी है तो बैठी रहे नारा लगेगा कि बेटी बचाओ बेटी पर नारे से लोग खुश हो कर बड़े मंत्री ने कहा था कि हमारी सरकारों में स्तीफे नहीं होते हैं तो पता नहीं इस बात को बीजेपी इतना क्यों फॉलो करती है साथ सो किसान मर गए बेटियां मतलब ये जिनों ने इस देश के लिए मेडल लाया है अगर वो आरोप लगा रही है तो आप ये कह र होगी आपके उपर अभी आरोप लगता तो पहले आप जेल में होते फिर जांच होती तो इस सरकार ने मतलब खास आदमी और आम आदमी के बीच में कितना गयब भद्या है अडानी के मुद्ध की जांच होगी से भी लटकाए पड़ी हुई है को मतलब ही नहीं तो क्या ही क मैंने एक क्वेस्चन लगाया उसके जवाब में जो ग्रीराज्य मंत्री थे वो खड़े वे पुले आप डेटा जो है एंसी आरवी से ले ली तेगा वहां उपलब तो भाई फिर पार्लेमेंट में जवाब देने का मतलब क्या है फिर प्रक्रिया क्यों है तो ये ये शिका कि तो लोगतंत्र बचेगा क्या एक तरफ तो आप 20,000 को बड़ी भारी संसद बना रहे है और जो पुरानी संसद है उसको हलके में ले नही संसद को देखा नजरे हजरे अवी पुरानी को भी देखा नही को भी देखूंगा नई संसद में बैठके हमारी पार्टी सरकार आपके जो फैन्स देख रहे होंगे इस इंटर्व्यू को इस कॉन्वरसेशन को उनके लिए कोई ऐसी शायरी जो शायद अभी जुबा पे हो और देश के हालात को बया करें देखें मैं बहुत दिन बाद अभी मुशायरे में जारा हूं इस किस तारिक को बहुत दिन बाद कि मैं में मेंबर अपरलेमेंट हो गया और तफर जाही निपार्टमेंट का हेड हो गया तो बहुत वैस्तता बढ़ गई तो फैन्स की बड़ी सारी शिकायत रहे तो जाऊंगा अब बड़ा हजीब लगेगा ना स्टेज में जाने के बाद अचानक से MP बन गए और स्टेज मे अच्छली मेरी जो कहानी है जूठी नहीं है इसने मुझे अजीब नहीं लगेगा यहां तो लोग फिर से जाकर के मतलब रिल्वे स्टेशन पर खड़े होकर कि किसी को चाय पिलाना शुरू करें तो उन्हें अजीब लगेगा ना क्योंकि कहानी जूठी है हमारी कहानी अज भी इस चीज को लोग बहुत सारे लोग यह भी सोचते होंगे नहीं मैं प्रोटोकॉल फालो नहीं करता हूँ मैं खुद गाड़ी चला के घूमता हूँ इसी लुटियन में जाना वह कोशिश करता हूँ कि मैं खुद गाड़ी चलाऊं लोग टीशिट पहन के निकल ज हम नहीं बदलेंगे और हम कोशिश करेंगे किम कभी ना बदले हम जिस दिन बदल जाएंगे उस दिन हमें लगता है कि हम मतलouve हम भी खर जाएंगे राजनीती में यह सच है मतलब यह बात जार्दी कोई भोलेगा नहीं कभी अशोक साहिल का एक शेर कि गमों के आँच में भी मुस्करा कर चलना पड़ता है यह दुनिया है यहां चेहरा सजा कर चलना पड़ता है और सियासत साजिशों का एक ऐसा जाल है जिसमें कही चालों को खुद से भी छुपा कर चलना पड़ता है तो वो जो सियासत जो है साजिशों का जाल कभी बुद्धिसेन शर्मा ने कहा था यार सियासत की गलियों में मत जाना नागन अपने बच्चों को खा जाती है तो मैं तो ये शेर सुन-सुन के बड़ा हुआ था तो बड़ा डर भी था कि मतलब कैसी साजिशें कैसी साजिशों का जाल आने के बाद लगा कि ने होती भी है ऐसी नहीं है मतलब लोग माला पहना के गर्दन कैसे गर्दन दवोज लेते हैं लेकिन उसके बावजूद मुझे लगता है क्यार कुछ प्रतिशत अपने अंदर की रशनात मकता अपनी क्रियेटिविटी हो या फिर गीली जमीन हो या फिर संग मर्मर हो मतलब उस पर यह नहीं लगना चाहिए कि आप फिसल रहे हैं हम 2023 में बैटे हैं 2024 एलेक्शन के पहले कोशिश करूँगा वापस से एक बड़ आपको परिशान करो इंटर्विव लूँ तब इसी बात पर कि सत्ता का मोहों कितना और सर के ऊपर चड़ा है क्या वापस आज भी कॉमन इंसा हैं कि नहीं तो आपका नाम बड़ा आपीर आपीर आपका नाम बड़ा उनिक है मैं यह चाहूँगा कि आप 2024 में हमारी सरकार बन जा उसके बाद हम से इंटर्विव महारास्टा जीतें तब आप लीज़ेगा आपको यह तो हर वेक्ति बडलता है समय के साथ और वह जडूरत है आपको बहुत सारी चीज़ें फॉलो करना है लेकिन अगर आपको लगे कि जो मैं मूल रूप से जो इमरान था मैं मैं कहता हूं कि मैं भारत का इमरान हूँ तो जो मेरा मूल था वो कभी बदला दिखे तो आप मेरा गिरेबान पकड़ लेना कि ने इमरान तुम ऐसे थे और तुम बदल गए मैं नहीं बढ़ दूँगा ठीए ये वो शाहिद जमाल का खेर है बड़ा अच्छा का के जो भी मिलता है उसी को देखने लगता हूँ मैं क्या करूं मजबूरियां हैं गाओं से आया हूँ मैं और मैं तेरे साहिल पे आया था कि देखूं तेरा जर्फ ऐ समंदर किसने तुछ से कह दिया प्यासा हूँ मैं मैं सियासत बदलने आया हूँ सियासत की वज़ा से खुद को बदलने का जिस दिन मुझे डर लगेगा उस दिन छोड़ दूँगा सियासत एकदम मतलब जिस दिन मुझे लगा गया नहीं सियासत के इतने दबाओं में आ गया हूँ कि अब मैं मैं नहीं रह गया मेरे अंदर का रत्ती भर भी मतलब जो मैं करना चाहता हूँ वो नहीं कर पा रहा हूँ बहुत दबाओं में छोड़ दूँगा सियासत यह सियासत हो वाली जलेवी है जो आसानी से नहीं छूड़ती है वह लिजावाद में पले बढ़े हैं वहां नाचता ही जलेवी का सुबह शाम करते हैं जलेवी दही के साथ तो यह मिथ्या है यह भ्रहम है आप छोड़ने पर आने तो आप मुझा दिल ऐसा की सीधे की जूते भी बढ़ों के मुझावर साब का शेर है कि दिल ऐसा के सीधे की जूते भी बढ़ों के और दिद ऐसी कि खुद ताज उठा कर नहीं पहना तो आप थेखिए जो साहित से जुड़ा वेक्ति है किसी भी आर्ट से जुड़ा वेक्ति ए वो एक वक्त के बाद जो है ना फिर सद्रींट से भी हमनले हैं हम हम कुछ करने आए हं उत मिलती है कि हम सो परतिशत समाज नहीं बदल सकते हैं हम दस प्रतिशत बदल सकते हैं, दस प्रतिशत का बदलाओ भी बहुत बड़ा बदलाओ, मैं उसको करीब से देख रहा हूँ, इसलिए बात के रहा हूँ, तो हम किसी मुख्यमंत्री से मिलते हैं अपने राज्यों के, यह जहां हमारी कॉलिबरेशन में सरकारे हैं, हम उनसे सौ काम नहीं करा सकते, लेकिन अगर हमने एक काम भी बुन्यादी करवा लिया, तो वो एक काम जो है, वो लाखों करून लोगों की जिन्दगियों पर असर डालता है, तो यह कैन्वस ऐसा है, कि यहां रह करके आप एक काम करा ले जाओ, तो आप यकीन करें, कि आप जिन्दगी पर आपको इस अंतुस्टी रहेगी, कि आप मंचों पर खड़े हो करके, पूरी जिन्दगी जितना कुछ करते, उसका, मतलब उसको जमीन पर उतार के, ठीके, राहुल जी ने मुझसे एक बार यह बात कही थी, जो नजमे तुम मंचों पर पढ़ते हो, उसके हल निकालने की कोशिश करें, उसका हल सियासत से निकलें, और यही वो बात थी, जिसने, मतलब, वहां सब कुछ था, बहां अच्छी बात थी, वहां ग्लेमर था, वहां पैसा था, और वहां, मतलब, राजनीती में आपके आपको मूल रूप से तीन चीज़े मिलती हैं, पैसा, ताकत, और लोकप्रियता, यही तीन चीज़ें इनके लिए लोग राजनीती में अमूमन आते हैं, हम जैसे फटीन लोगो तो पैसा, सब्सक्त Ukraine मिल जारी है, वह भी खर्च हो जेती हैं, यार दोस्तों के, यार दोस्तों तो बढ़ते चलेगए, तनका तो वही है, जो है, तो पहले तो ज़्यादा पैसे कमा लेते थे, आप तो इसकाफ हो गया, तो अब है क्या के दो चीज़ें पहले से मिली हुई कि आपको पैसे यहां से तो ज्यादा मिलते देते हैं आप पहले भी देता था अब आप नहीं देंगे तो और लानाशा करतें कि गार लगेगा कि आप तो बिल्कुल अन्याय करें डोग कि मतलब अब इज्द्ट साधा दे वहिते हैं की वैसे हैं जैसे दोस्तों होते हैं ह breeze सबक्राहित है वह प्रयास करते है ऴत्त कर अधराए गारार किया प्रयास करता है जब आध्機會 मे scheint तो मैं już about two Top to vale to available amazing में कोशिश क हाँ मतलब मेरे आप मेरे दोस्त है पुराने साथ के दोस्तеци है चाहिता है तो आज बहुत सारे MPs को आप देखेंगे कि उनको लगेगा कि मैं अपने दोस्त को बिठा के गाड़ी चला हूँ तो मेरे प्रोटोकॉल के खलाफ मैं तो गोशिश करता हूँ कि नहीं भाई यार मैं गाड़ी चला हूँ तुम बैठा हूँ मैं अमूमन मेरे कई सारे दोस्त साथ में मैं ड्राइबर रखने का बहुत बन जदा जिससे ख्याल ना मिलता हो तो लगता है कि कोई रोबोट बैठके गाड़ी चला रहा है और हर समय आपको जागुरूक रहना पड़ता है वो ब्रेक मारता है तो आप भी जो है आप भी ब्रेक ही मार रहा है तो मुझे दुनिया ही ऐसी हो गई है मैं सियासत ही नहीं कह रहा हूं सारे छेत्र जहां पर चका चौंद है जहां पर ग्लैमर है सियासत भी हमारी दुनिया का ही प्रतिमिंब और कुछ नहीं है पड़ी सुद धिंदी आपने बोली प्रतिमिंब अक्स अक्स हो भाई फिल्म आई थी ए उपरवाला पूरी करें मैं सरकार बनने के बाद अगर बनी तो उसके बाद नहीं बनी तो भी उसके बाद आपका वापस से इंटर्विव लूँगा बहुत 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 शुगरे हैं इसके लिए आपकी तारीफ भी करता हूँ आप जब चाहेंगे तब मिला करेंगे ज़रूर बहुत बहुत शुगरे हैं इमरान मरी शुगरे आदेगा